जय श्री कृष्णा दोस्तों, मैं मीतू अपने channel be perfect with Meetu Shubhayu में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। सो, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ और ईश्वर से आप सबकी खुशहाली की कामना करती हूँ। सो, दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ लेफ़्ट ओवर चीज़ से बनने वाला पराठा। जी हाँ, हमारी किचन में कोई एक ऐसी चीज़ है जो बच जाती है और वो थोड़ी सी भी बचे लेकिन हम उसको एज अ पराठे में टर्न करके एक अच्छी सी इंस्टेंट रेसिपी तैयार कर सकते हैं। तो वही इस वीडियो में मैं आपके साथ आज शेयर करूंगी। और ये इसमें कोई हम प्याज लहसुन का यूज़ नहीं करेंगे और बहुत ही इजी है और बहुत ही इंस्टेंट है और बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आता है। तो आप एक एक बार इसे बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। तो आइए दोस्तों अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने ये रात के बचे हुए चावल थे, बासी चावल, जिसे मैंने ले लिया है। इनको मैं हाथ से ही अच्छे से जितना ज़्यादा से ज़्यादा मैं इन्हें मैश कर सकती हूँ, मैं इन्हें प्लेट में अच्छे से मैश करूँगी। देखिए मैश हो चुके हैं। अब मैं मिलाऊँगी इसमें अपने मसाले। इसमें मैंने डाला है नमक, मिर्च और थोड़ा सा सूखा धनिया और यहाँ पे डाला है हल्का सा गरम मसाला। अगर आप चाहें ज़्यादा स्पाइसी खाते हो आप इसमें हरी मिर्च ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे ऐड करा है हरा धनिया। तो इन सबको अच्छे से मिला के हम एक तैयार कर लेंगे अच्छी सी पिट्ठी। और ये मैंने तैयार करा है अपना नॉर्मल डो, जिस तरह से हम रोटी पराठा का तैयार करते हैं। तो अब मैं अपनी एक छोटी सी बनाऊंगी आटे की लोई से कटोरी, जिसमें मैं कोशिश करूंगी ज़्यादा से ज़्यादा स्टफिंग में फ़िल कर सकूं। जितनी ज़्यादा स्टफिंग होगी उतना हमारा पराठा मुलायम बनेगा और उतना ही ज़्यादा इसमें हमारे चावलों का टेस्ट आएगा। थोड़ा सा सूखा आटा डाल के अंदर मैंने इसको लोई को कर दिया है बंद। अब मैं इसे हल्के हल्के हाथ से, ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है, हल्के हल्के हाथ से सूखा आटा लगाते हुए बराबर धीरे धीरे इसे मैं बेल लूँगी और इसको फिर हम बाद में अच्छे से सेकेंगे दोनों साइड से। अब यहाँ मेरा पराठा बिल चुका है, इसे मैंने शिफ्ट कर दिया है अपनी गैस पे। ये देखिए एक साइड से सिक गया, मैंने साइड चेंज कर दिया। मैं यहाँ पे रिफाइंड डाल रही हूँ, आप चाहे तो आप घी में भी सेक सकते हैं, बटर में भी सेक सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ रिफाइंड ऑयल यूज़ करा था। देखिए इस तरह से साइडों से अच्छे से दबाते हुए हम पराठे को सेकेंगे। जितना आप दबाएंगे उतना ही आपका पराठा उस साइड से करारा बनेगा और कच्चा भी नहीं रहेगा। तो देखिए कितना सुंदर पराठा हमारा बन रहा है। तो इस तरह से मैंने दबा दबा के इसको दोनों साइड से अच्छे से सेक लिया था। अगर आप ज़्यादा करारा पसंद करते हो तो आप ज़्यादा सेक लीजिएगा, मैंने इतना ही सेका था, मैंने बहुत ज़्यादा करारा पराठा नहीं सेका था। तो यहाँ पे तैयार है मेरा ये चावल का यम्मी पराठा। देखिए कितना ही कुरकुरारा बना है और चावल अंदर कितने अच्छे लग रहे हैं, जितने देखने में अच्छे लग रहे हैं उतना ही खाने में अच्छे लग रहे हैं। अरे चावल भी यूज़ हो गए, पराठा भी तैयार हो गया। और इसको आप लंच में, ब्रेकफास्ट में जैसा आप पसंद करें, बच्चों के टिफ़िन, अब स्कूल खुल जाएंगे कुछ टाइम बाद, बच्चों के टिफ़िन में आप इजीली इसको बना सकते हैं। टाइम भी कम लगता है और हमारी लेफ्ट ओवर जो चीज़ है वो भी यूज़ हो जाती है। तो यही थी दोस्तों आज की एक छोटी सी वीडियो। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट्स करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और सब्सक्राइब करने के साथ साथ छोटू सा जो बेल आइकन होता है सब्सक्राइब बटन के बगल में, उसे हिट कर लीजिएगा ताकि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सो, दोस्तों फिर मिलते हैं बहुत जल्दी एक मज़ेदार और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए राधे राधे।